हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं परमानेंट गवर्नमेंट job की। योग्यता केवल स्नातक मांगी गई है, एनी ग्रेजुएट, आपने आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस किसी से भी ग्रेजुएशन complete कर लिया है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं sarkarinaukri के लिए। और ये जो नौकरी रहेगी आप लोगों की बिल्कुल रेगुलर बेसिस पर रहेगी, परमानेंट रहने वाली है। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं किस राज्य की vacancy है और आवेदन करने के लिए और क्या-क्या जो है यहाँ पर इम्पोर्टेंट चीज़ें कही गई हैं। सबसे पहले जो है हम बात कर लेंगे vacancy जो आई है हाई कोर्ट से आई है, जहाँ पर पोस्ट का नाम है असिस्टेंट। यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी की 22 vacancy आई है, एससी की 6 vacancy है, एसटी की 14 vacancy है। उसके बाद जो है बीसी वन, बीसी टू की 4 और 3 vacancy है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की 6 vacancy है। तो ये जो परमानेंट गवर्नमेंट job की जो vacancy आई है हाई कोर्ट में असिस्टेंट की, 55 यहाँ पर नंबर ऑफ vacancy है। स्टार्टिंग date रहेगी ऑनलाइन एप्लीकेशन करने की 20 फरवरी 2024, क्लोजिंग date रहने वाली है 22 मार्च 2024। उसके बाद जो है पोस्ट का नाम मैंने आप लोगों को बता दिया, assistant, uh, for the high court of Jharkhand Ranchi. बाहरी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर पाएँगे। यहाँ पर पे स्केल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपकी जो सैलरी है काफी अच्छी रहने वाली है। Pay matrix level 7 in the 7 PRC, तो 44,900 बेसिक पे रहेगी। उसके बाद जो है one lakh forty two thousand four hundred तक सैलरी रहने वाली है, यानी स्टार्टिंग की जो सैलरी आपकी 60,000, 65,000 रहेगी। क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं तो केवल ग्रेजुएशन चाहिए और कंप्यूटर पर टाइपिंग की नॉलेज, बस इतना ही। उम्र सीमा क्या कही गई है तो यहाँ पर मिनिमम 21 ईयर और maximum 35 year unreserved category and EWS category के लिए। बाकी जो कैटेगरी है जैसे BC वन, बीसी टू की, तो इसमें 37 ईयर है। 38 ईयर तक की जो फीमेल कैंडिडेट है, चाहे वह किसी भी कैटेगरी की हो, unreserved, EWS, BC one, BC two, तो बिल्कुल 38 ईयर तक की फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकती हैं। एससी एसटी के लिए जो है यहाँ पर उम्र सीमा रखी गई है 40 वर्ष, चाहे मेल कैंडिडेट अप्लाई करना चाहे या फिर फीमेल कैंडिडेट अप्लाई करना चाहे एसटी और एससी कैटेगरी की। पीडब्ल्यूबीडी के लिए जो है यहाँ पर 10 साल की छूट रहती है, यानी 35 ईयर जो है वो मैक्सिमम उम्र है यहाँ पर जनरल कैटेगरी की, तो 10 साल की छूट जो है यहाँ पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट को मिल जाती है। और भी चीजें जो कि मेन मेन चीजें मैंने हाईलाइट कर दी हैं।
एग्जामिनेशन फ़ीस यानी एग्ज़ाम रहेगा, उसे आप क्वालिफाई कर लेंगे और उसके बाद जो है यहाँ पर मेरिट लिस्ट तैयार होगी, फिर सिलेक्शन होगा। एग्जामिनेशन फ़ीस जो है five hundred rupees unreserved category E W S B C one B C two category की है। S C S T category की मात्र वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है पीडब्ल्यूडी की कोई फ़ीस नहीं है। उसके बाद जो है scheme of examination syllabus and other detail for recruitment to the post of assistant in high court of Jharkhand Ranchi. तो एग्ज़ाम भी आप लोगों को जो है झारखंड रांची में जाकर ही देना होगा और पोस्टिंग भी वहीं रहेगी। रिटर्न test होगा 90 मार्क्स का। तो कंप्यूटर स्किल test रहेगा और वाइवा होगा 15 मार्क्स का। इस तरीके से जो है यहाँ पर एग्ज़ाम होगा। syllabus भी दिया हुआ है यहाँ पर क्या क्या पूछा जाने वाला है रिटर्न test में 90 मार्क्स में, जैसे general English comprehension, English grammar, English word power 20 marks की और इंग्लिश एसे राइटिंग 10 मार्क्स। इसके बाद जो है जीके आपकी 30 मार्क्स की, मैथ्स रीजनिंग आप लोगों से पूछी जाएगी तो केवल टेंथ स्टैंडर्ड तक की पूछी जाएगी 30 मार्क्स की। इस तरीके से जो है आपके यहाँ पर रिटर्न test के लिए इन्होंने बता दिया है। तो ये complete जो है एडवर्टीजमेंट है, link आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है, क्वालिफिकेशन ज़्यादा नहीं कही गई है, केवल मांगा गया है आपका ग्रेजुएशन। किसी भी स्ट्रीम से आपने ग्रेजुएशन complete किया है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.